Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से 25 सितंबर 2021 इंग्लिश की वर्कशीट है। Worksheet number 79, class 1 के लिए ये वर्कशीट है। टेक्स्ट बुक मैरीगोल्ड में से ये एक्सप्लेन की गई है और यूनिट नंबर 2 यानी कि AfterABath का पेज नंबर 16 जो है उसको एक्सप्लेन किया गया है। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Hello children, I hope you all are happy, fit and fine. तो आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और अच्छे होंगे। Let's revise the poem AfterABath. तो आज हम फिर से पोएम AfterABath को रिवाइज करते हैं। तो उसके लिए कैसे रिविजन करेंगे हम, देखो ये हमें कुछ बॉडी पार्ट्स दिए हुए हैं इस तरफ और ये उन बॉडी पार्ट्स के नाम दिए हुए हैं। तो जो भी बॉडी पार्ट है उसको उसके नाम से हमें मैच करना है। तो जैसे एक हमें करके दिखाया गया है तो हम ये पढ़ेंगे पहले match the part of the body with its correct name. जो बॉडी का पार्ट है उसको उसके करेक्ट नाम से हमें मैच करना है। One has been done for you, एक हमें करके दिखाया गया है। जैसे ये है, ये क्या होता है, हेड है, तो हेड को हमें यहाँ पे इससे मैच किया हुआ है। अब ये क्या है, ये आर्म है, तो आर्म कहाँ पे हमारी ये है, तो इससे हम मैच करेंगे। ये क्या है हमारी, ये हमारा हैंड है, तो इसको हमने हैंड को यहाँ पे मैच किया। ये क्या है हमारी, फिंगर्स है, तो फिंगर्स को हम यहाँ मैच करेंगे। उसके बाद ये क्या है हमारी, लेग है, तो लेग को हमने इससे मैच किया। अब ये देखो ये क्या है, नी, तो नी को हम इससे मैच करेंगे। फिर ये क्या है हमारा, फुट है, पैर है, तो फुट होगा ये, ठीक है। और ये क्या है, ये पैर की उंगलियां हैं, तो इसलिए ये टोज होती हैं, तो इसको हमने इससे मैच कर दिया। अब आगे देखते हैं। Look at the pictures given below and fill in the blanks with suitable letters A, O, U to complete the word. हमें तो कुछ पिक्चर्स दी गई है नीचे और इनके नीचे वर्ड्स जो इनके नाम है वो लिखे हुए हैं, लेकिन ये वर्ड्स जो हैं पूरे नहीं हैं। तो हमें इनमें ए ओ यू जो भी इनमें फिल हो सकता है सही स्पेलिंग के हिसाब से वो फिल करके हम इनको कंप्लीट करेंगे। तो ये क्या होता है, सोप होता है, तो एस ओ ए, यहाँ पे क्या आ जाएगा ए इस वाले ब्लैंक में, तो एस ओ ए पी। ये क्या है, बकेट, तो बी के बाद क्या आएगा यू, ठीक है। ये क्या है, टावल, तो यहाँ टी के बाद क्या आएगा ओ, टी के बाद क्या आ जाएगा हमारा ओ, ठीक है। उसके बाद ये क्या है, टैप है, तो टी ए पी टैप, ठीक है। क्या बन जाएगी हमारी, टैप है, तो टी के बाद ए आएगा। ये क्या है, शैम्पू, एच के बाद क्या आ जाएगा ए। ये क्या है, टूथब्रश, तो आर के बाद क्या आएगा यू। तो इस तरीके से हम ये सारे नाम कंप्लीट करेंगे।
अब अभिभावकों के लिए एक सुझाव रहेगा कि बच्चों को अपने शरीर के अंगों की सफ़ाई के तरीकों से अवगत कराएँ तथा अपने शरीर को साफ़ सुथरा एवं स्वच्छ रखने हेतु प्रेरित करें। आप बच्चों को प्रेरित करें कि अपने अंगों की साफ़ सफ़ाई रखें। इससे क्या होगा, साफ़ सुथरा रहने से क्या होगा, स्वच्छ रहेंगे वो और साथ साथ बीमारियों से भी बचे रहेंगे। तो इसके साथ साथ हम पढ़ लेते हैं कोविड से बचने के लिए क्या हमारे पास मैसेज रहेगा। Keep maintaining physical distance of six feet और टू यार्ड्स, छः फीट या दो गज की शारीरिक दूरी सभी को बनाकर रखनी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।